बल्देव सिंग तालिवाल्दी कहाणी नाम्धा पिछला अद्ध दूसरा पाग मनू सुन्दर्ता सिर्फ हार्शिंगार्ची नी हुंदे पूरी पस्नालिटी चुन्दी है मैंनू सारा दिन बजारू अर्था वांग मेकप थप्पी रखना बहुत अनक्रियेटिव जया लगदे इंदर ची थोड़ा खिज के बुली वाँ क्या डायलाग मारे है मन पाल जे उन्हों होर खिजाणा चौन्दा सी ताके अग्ये तू अपने नमें परिवर्तनों विसार देवे सच सवर के पढ़न बैठना था मैंने यहों लाग दा जि मैं गड़ी थी उडीक चे टाइम पास करन ले कोई प्लाटफार्म ते बैठा पढ़ रहा होगे बस तुर्दा तुर्दा जया मैं ता होस्टल च वी इजी ड्रेस ची बढ़ सकती सी यादत पक गई है मेरी बेगम कारती होस्टल च फरक होंद है तू होन युनिवस्टी च पढ़ दी कुडी ने व्याई वरी कारबार वाली है समझी पलाज जे मेरे नाल कोई आजे ती आके वेखे साड़ी मलका दी शकल ता की कहे तू ता यूं कमले आंगू लगी पईया जवे इमत्यान देना हुए मन पाल ने उन्हों लानत पौंड वांग किया हां मैं एम त्यानवी देने एम फिल कंप्लीट करनी है तो फिर कहेंगी नोकरी करनी है है ना क्यों नोकरी करनी को गुना है मैं ता इंग्लिश सब्जेक्ट चुनियाई नोकरी पक्खों सी जा चाद कब्बना लगबी हूरी पकाई मारन पंदाक्किया ठक्क्या करों कारों दै ये गुम्बै सनली त्यार पैठी है मन पालने उल्ट पासेनू तुरी गलबा तुखेडा चुडाण वांकिया ते इंदरजीत चुप चाप्रसोई वलनू तोरपई रात नू सौन तकोनाच गेरी चुप तनी रई बैट दे के नारे जे उत्ते पै मन पाल दे वालांच हत फेर दे इंदरजीत ने उनू मनाण दे लेज़ेट क्या मनू डोंट माइंड मैनू आज टाइम दा त्या आने नी रिया क्योंके बहुत ही चिर्पिच्छों मेरा त्यान किसी रचनाची यहों जुड़िया सी पिशले दिनाच मैनू इस गालते खेजाओं दी रही कि पश्णूआ वंगों खाना पीना ते सेक्स करनाई जमें मिरी जिंदगी दा एम रह गया हुए मैनू लगया कि जे ए अन क्रियेटिव जे महाल कुझ समा हो रहे में रहा तो मैं कदे भी कुझ नहीं लेख सकना मैनू एक कॉंप्लेक्स रहन लग पिया है ते फिर की पहाड़िक भू जे तू ना लिखेंगी कभी तामा वी सो कभी पौँख दा फिर दा इस गंदी मुलक जा हर वे लड़ कभी बन बैठता है मन पाल दा गुशा जी उत्रिया नहीं सी मन पाल दी गल सुनके गुशा ता इंदर जीतनू भी आया पर उन्हें ठरमा रख देया अपनी गल होर सपष्ट कर लिखया मनू एन्नी सरल गल नी ये लिखन लिखाण वाली पस नली मैनू ए मैसूस होंदा है कि जे मैं ना लिखा ता मेरे अंदर एक गुबार जया पर अनलाग पेंदे मैनू लगदा जानता मैं इस गल्थ सिस्टम नू तोड़ फोड़ देया ते जा अपना सिर्पा नलवा लिख के अपना गुबार कड़नल मेरा मन कुझ होड़ा हो जान दे जिवे अपनी गल कहली होगे इंदर जीत ब मान पालनू से त्राच्वी मैसू सोरी सी को पासी पैरें नालो दा पासा ठाक गया सी नशाता कुझ काट रहा सी पर मतलाहा टोमे सी उदा मान केता उठे सांग चुंगली मार्केट टे डविचला सब कुझ बार उगला च्छ देवे उन्हे उठके वें केता उन्हों एन्नी जी दी शकल भी चेते चो गुजरी बिलकुल एसे तरा दी कच्यान दाय सास उन्हों टेलीफोन होते इंदर जी दाओ काटमा बोल सुनके भी होया सी उल्टी करन नालो होड़ा फुल ना होया उन्हों अजेवी बाता के मेदा पुठा उन्हों दा जा परिया सी उदा सेर पा यां लत्ता उत्ते पार पौनियां रोण हाका होके गया उन्हों छोटे बचे आवांग मां तो दूर कल्ली रहन दाय सास बड़ी शिद्धत नाल होया उदा मन कीता के उदी मां कोल होवे उदे पारे होए सिर्च पानी दी तार पावे विलकुल उसे तरांज वेक वरी बज पंच नक सीर फुट्टन समय पाई सी निका जा मन पाल पजया फिर दा फार्षते डेग पया सी थल्ले नक वजन नाल होदी नक सीर फुट्ट पैसी नक चो वेंदी खोन दी ततीरी वेक योदियां चिका निकल डिया सी माने उदे सिर्थे मत्थे ते ठंडे पाणी दी तार पैसी खोन रुग गया सी मान दा चेता ओन्नाल मन पाल दा मन पार आया उन्हें सोचया कि जेओदे मांबाप कोड होंदे ता शायद इंदर जीतनालेस हद तक गल्वदनी न दिल्दे मन पाल दी माने दूर बैठ्यावी इनु वेले सिर्थीक सला देती सी पर मन पाल ने अन मन पाल ने दारू पीपी अपणा बुरा हाल कार ले आये ता उनने फौन करके मन पाल नूं केनीडा पउंचन दी सिला दित्ती सी पर मन पाल मन ने आने अने इसे उनाधिनाच इंदरजीत्तっていう नोक्री करन्दे फैस्लेने कार्धा क्लेश्वदा अधित्ता से इंदरजीत्ने एम फिल करके कॉलिज़ पार्ट थाइम लेक्चरार थी नोक्री करलेई से मन पालनू इंदरजीती नोक्री करन्वलेगाल जिन्नी पैड़ी लगी से उत्वा देगल बुरी लगी सी कि उनु नुकरी जस्देव रही मिली सी जस्देव इंदर जी देवी पागदा सीनियर विद्यार थी उन्दा सी ते इंदर जी दी उसनल सांजो दियां साहितिक रुचियं करके सी जस देव नाल मन पाल दी पहली मुलाकात इंदर जीदे होस्टली होई सी मन पाल दे जानतों पहला उकठे बैठे चापी रहा सी मन पाल नूँ ओ एक दूजे दे बहुत नेडे जापे सी पर जदो उने चोरी पता लाया सी तो उनूँ पता लगया कि उना दी सांज सिर्फ साहितिक सी ये तो अगे कोई गाल नहीं सी इस करके मन पाल ने अपने शक्नों दबालिया सी एंफिल दोरान जदो इंदर जीद दा जस देव नाल चिठी पतर हुंदा रहा तांवी मन पाल के भी नके में जर गया सी ताउ संदर जस देव प्रती इर्खा देक चंग्याडी रीपाक पई सी ये चंग्याडी उस्विले लांबू बाणके पड़क उठी सी जुदो इंदर जीद दे नोकरी लग्ण तो बाद जस देव दे गेडे उना दे करिवाद गे सी कॉलेज तो छुटी हुंदे अंदो टाई वजे जस देव इंदर जीद नू स्कूटरों ते कारला जानदा ते कदे-कदे इंदर जीद उन्हों मलो जोरी रोटी भी खुआ देंदे कई वार मनपाल लांच करना ओंदा ता अगों जस देव भी डाइनिंग देवल दे बैठा हुंदा उन्हों एक के मनपाल दीप उखी मर जानदे आख के वार लांच दफ्तर ले जान लाग पया ते रात नू भी देर तक दफ्तर बैठा शराफ पीनदा रहन दा उखीजिया खीजिया रहन लाग पया इक रात मनपाल काफी देर तक कार पहुंचे आता जस देव अजे भी उना दे करे बैठा से उन्हों इंदर जीत ने आपी नी सी जान देता उन्हों जस देव रही मनपाल नू अपनी नोकरी दे हक विच कन्विंस करोना चोंदी सी ताके मनपाल दा गुसा लाजाए पर जस देव नू वेहके मनपाल नू सत्ती कपड़ी अग लागे उन्हें बड़े यतन नाल अपने गुसे नो दबाउनिया जस देव नाल हाथ मलाया होर कोई रुची नाल लई जस देव जो भी पुछदा रहा मनपाल हूँ हांच जवाब देंदा रहा पर जदों जस देव ने बैस छेड़ी लई ता मनपाल ने भी कुछ बंदे सर्दे जवाब देते बाई जी नोकरी जी एन्ना माडा की है इद अब रोध किता जाए जस देव ने पुछ आप हो अपनी पसंद हुन दी है मनपाल ने सरसरी किया फिर भी पसंद जा ना पसंदा दार ता कोई ना कोई हुन दा ही है मनपाल नुए सुआल दा जवाब ना ओड़े उसलिए दलील नाल गल करने मुशकल हो भी इसलिए उन्हें सुआल दा जवाब विक ही दितना इसलिए उन्हें सुआल दा जवाब सुआल ची देता उर सोई चुबार अन्या जस्देव दा पक लाके बोली जस्देव जी असल्च गाले है कि बीए विच्चो बहुत चंगे मार्स नहीं ला सके एदर ता केरियर कोई बन नी सकदा सी कब बिजनस वल पे गए उचंगा चाल गया है उने न एंटी सर्विस ता सिधा आंती बना ले है ते दूजियां उत्ते भी थोपना शुरू कारता है ये कोई गल होई पला तेरा ता केरियर बहुत चंग है तु घरी जा नौकरी मेरे वन्नी उपा में व्यावी नौकरी नाले वाले नाली कराले मन पाल गुसे चु बलदा इन्नी कैके उठ खड़ा ते बेडरूम चु चला गया ये ता केंदी आया है कि जांता नौकरी ओ जिनानियां कर दिया जिन देख खुंजे जबई रहे इन्दर जीत ने वा जस देवनू मन पाल देविचारड से तड़ जस देवनू इंदर जीत उते तर्साया पर वो कुझ ना बोलया वह पर जा पिता बिना रोठी खा दे चला गया हरक चे इन्दर जीत ने भी रोठी ना खा दी मन पाल तो देनु विचो लबना के लियाएंगें। तेरा चाप पूरा हो जो। सेंसिबल नाल रेन दा दकियान उसी तो खेड़ा छुट्टू। मैं ता इकको कराकी रज्जी पईयां। ओधो केंदा सी असी पती पत्नी नी दोस्त बन के रहांगे। जे वेनु पता होंदा तु एहो जा पती बाण बैठेंगा तेमा कदे भी न करौधी वियावे। मैंनु वी हुण वेला खुण जागी पता लगया है कि कोई भी पती दोस्त नी बाण सागदा। सब गल्लां देल फाफी हंदे है। चलो होनता तेनु दोस्त भी मिल गया। पती नल रहके ता तेरी कविता मर चले सी। ओन फेर जियो पवगी। मन पाल ने तीरां दिया नोका नु जैर लाला चड़न वांग एक शबद बुल्या। मन नु इंदर चीत ने लेर मारन वांग किया ते मन पाल दी छाती ते मुकीया मारन लगते। प्रड़ा करदी चपेडो दे मुँते बज्जी ते ओनु जोक वांग तोड़के परेशोट देया मन पाल ने किल लके कया। रामजादी है मैंनु लुभनों नी है। मैं किद्दे दा तेरे मुँ अलवेखदां। वी आजवी सुद्री कल वी सुद्री तू हर जिद्ध पगाणिया अब दी। ले अग्येता नी बढ़िया पर होन तेनु पती बढ़ के वी बखाऊंगा। बढ़ाणाय तेनु बढ़ी चोद्रा अनी। चपेड खाके इंदर जी तद्धी राद तक बच्चियां वांग लेरा मार मार रोद्धी रही। उस अंदर ला खारे पाणी दा द्रया रोक्या न रोक्या हंजुआ नल सरा अनंपे जिगया। मन पालने उनु वराया भी ना सुग द्रवाजा बंद कारता के अवाज बार ना जावे। इंदर जी दियां ले रहां कम्रे दियां कंदा नल टकरा जवें हाफ गया हूँ। वो पहला सिस्कियां च बदलियां फिर हट को रहां च त्यांत इंदर जी दे नाली सौण गया। कई दिन कार्च सिव्यां वर गेचो परें। वो मार्च दे आखरी दिन सन। इंदर जीत कॉलिज तो रिलीव कर देती गई सी। वो कई दिनू डीक कर दी रही के मनपाल अपनी गलती ले माफी मंगेगा। परोता सो गो होर सक्त हो गया सी। वो दूजे कम्रे च साउन लग इना कुछ दिनाची इंदर जीत ने इना कुछ सोचिया कि उदा धिमाग फटन वाड़ा हो गया। मनपाल रूटी वी बार ही खान लगते है। उस रावांग सिर्फ रात कट्टनी का रोंगा ते स्वेरे निकल जावला। इंदर जीत नू सुनना का रवड़ वड़ खान इक दिन स्वेरे स्वेरे मनपाल उठेई सी कि इन्दर जीत बैग चपने कपडे पारी सी। मनपाल ने बहुता त्यान ना देता थे चुप चापक बार वेख दार्या। मैं जा रही है। कोडों लंग दी इन्दर जीत ने यहूं किया। जुमियोंने मनपाल दी थां कार द इस तुर्दी सी जुमियों दे पैरानाल पहाड बज्जे हुन। उदा सारा स्रीर जुमियों कन बढ़ के मनपाल दी पैड चाप सुननन वन लग्या हुया सी। उन्हों उमीद सी कि मनपाल जरूरों दी बांफाड के तूंदा हुया अंदर ले जाएगा। यहूं सोच दि चुम्बूए दे सहारे खड़े मनपाल नूं। उन्हों तक विये उन्हों लाग रिया सी। जिमें अंदर जीत मलकड़े जये उन्हों बांफाड के अंदर ले जा पैएगी। पर फिर आपी उन्हें कन दे सहारे नाल तूर देयां फ्रिज तक दा रस्ता पड़ी मुश्क करें। ओदे अंदरोईक तुरली जी उठी ते पाणी पीता बार निकल गया। मेला कुछ अड़ा जया पाणी फर्ष्तों हुन्दा होया रसोईचो निकल दी खुली नाली चे डिक पया। ति फेर वुरांडे दे दरवाजियां गू। बने पुला हेटु लंगदा होया बार ले बुएवल चला गया। एनू वेख के मन पाल दे दिमाग चो इक पाल ली ए ख्याल लंगया के पुला हेटु पाणी लंगया पाणी कदे नी मुड़दा। रामजादिये तु जेड़ा वार अज कीता है। एदे नालता पाणी पुलां दे उत्तों भी लंगया चेते चो इंदर जीते हो बोल चीर पॉंदे फेर लंगया। जेड़े उन्हे अज टेलीफोन उते बोले सान। मैं आवदे मुड़े दाना इंदर देव राख ले आए। जे तु टीट बणके अजे भी मुड़ा खोन दा यतन कीता है। ता मैं तेरे उते नामर्दी दे ब नालो दा मुण कुनीन दी गोडी खान वांग को सेला हो गया। उन्हें मुण दी जिल्बनूं कठा कीता ते जोर नाल तुक्या पर पूरी तरह तुक्या ना गया। कुतिए उस हराम दे बीदा ना यों मान नाल दसंदी की लोड से। मन पाल ने यों बोलके गाल कड़ी ज तूस होई। उकुरली करके होली होली तुर्दा बेड तक पहुंच गया। लम्मा पैके उन्हों अराम जे आया। दिल दी तडकन कुछ ठीक हो गई। उ बेड दे के नारे ते यों प्यासी जिमें बाकी दी था इंदर जीतली रखनी होगे। उ विचाले होके पूरे जीत समझ के लाड़ लड़ाओं दे रहना सी। उन्ता जी आवे मैं तावी न वड़न देवां। क्यों पाड़ा मैं लोकां दे इंदर दे। मन पाल अंदरों तुर दड़ी जी उठी पर उल्टी नी आई। उल्टी किस चीज दियां दी मिदा ता बिलकुल खली हो गया सी रात टल चुकी सी। उन्हें सोचिया स्वेरे तबियत ठीक हों दे आई। अपनी माधी चिठी दा ज्वाब लिखेगा। उह उन्होंनू कैनेडा तो स्पांसर शिपे जल्ली कहेगा। इना सोचां चोदा त्यान अपनी सिर्फ पीड वल्लों वी कुछ हट गया। ते उन् नेंद आ गए। तन्वाब।